हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तु माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स बता दे कि इंडिया वर्सस अस्टेलिया फर्स टी ट्वैंटी मैच पंजाब किर्केट एसोसेशन स्टेडियम में भारत और अस्टेलिया के बीच टी ट्वैंटी स्रीज का पहला मैच खेला जाएगा महाली में टीम इंडिया कभी हारी नहीं है लेकिन अस्टेलिया टीम को बिलकुल भी हलके में नहीं लिया जा सकता है यहां की पिच कैसा बरताओ करेगी साथ में बताते हैं कि क्या टास अहम भूमी का निभाती है 25 भी बार है जब भारत और अस्टेलिया टी 24 में आमने सामने होंगी इस से पहले हुए मुकाबले में 13 भार भारत और 9 बार अस्टेलिया ने जीत दर्ज की है मुहाली में भी भारत का रिकॉर्ड अच्छा है इस से पहले दोनों के मैच यहां एक मात्र मैच 2016 में खेला गया था तब भारत ने 6 बिकर से अस्टेलिया को हराया था उस मैच में बिराट ने नाबाद बयासी रन बनाये थे और प्लेयर आपदा मैच चुने गये थे अस्टेलिया ने भी यहां एक मैच जीता था उसने 2016 में नेजी लेंड को यहां सिकस दी थी पिछ बले बाजी के लिए अच्छी है लेकिन यहां कई मैचों में देखा गया है कि गेजबाज मैच का रुक बदल देते हैं दूसरी पारी में बले बाजी करना आसान होता है क्योंकि यहां ओस आने की संभावना अधिक रहती है पहले बले बाजी की जाए तो कोशिस होनी की 190 रन से अधिक का स्कोर खड़ा किया जाए तब जाकर दूसरी टीम पर दबाव बनाया जा सकता है लेकिन वहाँ दोस्तों बता दे की एसिया का फो या पिछले वर्ल कप टांस हर मैच में अहम भूम का निभाता आया है यहां भी ए टांस महत्रपूर होने वाला है टांस जीतने पर कप्तान पहले बले बाजी ले तो अच्छा फैसला रहेगा दूसरी बारी में बले बाजी करना थोड़ा आसान हो जाता है दोस्तों बता दे की इंडिया परस अस्टेलिया टी-ट्वेंटीफ फास्ट मैच खेला जाएगा दोस्तों बता दे की अस्टेलिया की ट्वेंटी स्क्वार्ट क्या है औरन फिंच सीन ओव बोर्ट एस्टन असगर पिटकमिंस टीम क्या है रोही सर्मा कप्तान लोकेश राहूलू कप्तान ब्राट कोहली सुर्कुमार यादो दीपक हुड़ारी सब पंत बिकटकी पर दिनेश कार्तिक बिकटकी पर हर्दिक पांडिया रभी विश्नौई यूजेंदर चाहल अच्छर पटेल भूनेसवर कुमार मुहम्मद सम हरसल पटेल दीपक चाहर जस्पृत भूमरा यह दोस्तों दूनों टीमों का फानल इसक्वाइड वहीं दोस्तों बता दे कि यहां की पिछ बहुत ही अच्छी मानी जाती है पंजाब किर्केट एसो सेशन इस्टेडियम में भारत और अस्टेलिया के बीच टी टुन्टी स् दोस्तों टांच अहां भूम का निभाती है 25 वी बार है जो भारत और अस्टेलिया टी टुन्टी फारमेट में आमने सामने हुई थी इससे पहले हुए मुए मुकाबले में 13 मैच भारत ने जीत दर्ज की थी और वहीं 9 बार अस्टेलिया ने भी जीत दर्ज हासिल की थी मह पहली में भी भारत का अच्छा रिकॉर्ड रहा है 2016 में खेला गया था तब भारत ने छे बिकट से अस्टेलिया को हराया था उस मैच में बिराट खोली को नाबाद बयाशी रन मैनाब दप्लियर भी चुना गया था अस्टेलिया ने भी यहां की एक मैच जीती है उसने 2016 मे निजी लेंड को सिकस दी थी दोस्तों वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फार वाचिंग